बांग्लादेश की मिलों में कॉटन की बढ़ती मांग की वजह से भारत के कॉटन निर्यात में बढ़ोतरी का अनुमान है। सितंबर में समाप्त होने वाले 2023 से 24 सीजन के लिए भारत के कॉटन का निर्यात में बांग्लादेश के मिलों की बढ़ती मांग के कारण दो तिहाई अधिक वृद्धि होने का अनुमान है। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया को उम्मीद है कि शिपमेंट लगभग 26 लाख गांठ तक पहुंच जाएगा, जो पिछले सीजन में 15.5 लाख गांठ से सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत अधिक है। सीआई के अध्यक्ष अतुल गणात्रा ने बताया कि बांग्लादेश मिलें जो मुश्किल से अपना काम चला रही हैं, अब वे भारतीय कॉटन खरीद रही हैं, क्योंकि ब्राजील और अमेरिका के उनके आयात शिपमेंट में देरी हो रही है। भारत से लगभग हर महीने एक एक डॉट पाँच लाख गांठ बांग्लादेश को निर्यात किया जा रहा है। सड़क मार्ग के जरिए बांग्लादेश को पाँच दिनों में कॉटन मिल जाता है। इससे भारत के कॉटन निर्यात में वृद्धि हो रही है। सीआई ने अपने प्रेसिंग अनुमान में 2023 से 24 सीजन के 317.70 लाख गांठ की बढ़ोतरी की है। यह फरवरी में 309 लाख गांठ थी। यह वृद्धि मुख्य रूप से मध्य भारत से आई है, जहां हाल ही में किसानों ने अपने पुराने स्टॉक को लोड करने के लिए तैयार हुए हैं। हालांकि चालू सीजन के लिए प्रेसिंग पिछले साल की तुलना में 318.9 लाख गांठ कम है। गणात्रा ने प्रेसिंग आंकड़ों में आई वृद्धि को बाजारों में आने वाली कैरी फॉरवर्ड स्टॉक को माना है। मई के अंत तक दो सौ छियानवे दशमलव पाँच तीन लाख प्रेसिंग की जा चुकी है। साथ ही प्राकृतिक फाइबर का आयात 16.4 लाख गांठ होने का अनुमान है। इसमें से 5.5 लाख गांठ देश में मई के अंत तक आ चुका है। शुरुआती स्टॉक, आयात और प्रेसिंग के अनुमानों को मिलाकर कुल आपूर्ति तीन लाख गांठ होने का अनुमान है, जो पिछले सीजन में तीन सौ पचपन दशमलव चार लाख गांठ से अधिक है। सीआई ने कॉटन मांग 317 लाख गांठ रहने का अनुमान लगाया है। गैर एमएसएमई सेक्टर में मांग 201 लाख गांठ रहने का अनुमान है, जबकि एमएसएमई सेक्टर में यह मांग 100 लाख गांठ से अधिक रहने का अनुमान है। गैर वस्त्र सेक्टर की खपत 16 लाख गांठ पर स्थिर देखी गई है। गणात्रा ने बताया कि खपत के आंकड़ों में बदलाव सीओसीपीसी द्वारा तय की गई नई श्रेणियों में खपत के आंकड़ों को फिर से समूहीकृत करने के कारण है। सीओसीपीसी देश में कॉटन की स्थिति पर लगातार नजर रखती है और समीक्षा करती है तथा कॉटन के उत्पादन और खपत से संबंधित मामलों पर सरकार को उचित सलाह देती है। सीआई के अनुसार कताई मिलों की औसत क्षमता उपयोग लगभग 90 प्रतिशत होने का अनुमान है। इसमें उत्तर भारत और मध्य भारत में मिले 100 प्रतिशत की क्षमता पर और दक्षिण भारत में 80 प्रतिशत क्षमता पर चल रही हैं। Bureau report, Market Times TV.